Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 12 जनवरी 2022 और 12 जनवरी 2022 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो करंट अफेयर्स 2022 के क्वेश्चन बनते हैं तो आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग, राधे कृष्णा। तो आज 12 जनवरी को दिन 12 जनवरी के दिन राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आज टुडे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 12 जनवरी के हमें बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए तो चैनल को subscribe कर लें और इसके पास लगे Bell icon के घंटे को दबा लेना ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो लाइक कर देना और शेयर कर देना, जितने भी आपके भाई बंधु दोस्त हैं उनमें आप वीडियो शेयर करना। और पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध हो रही है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वहां जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं आज पहला क्वेश्चन देखिए 12 जनवरी का। हाल ही में 2022 Melbourne summer sand tennis tournament का खिताब किसने जीता है? तो अभी मेलबोर्न में समर टेनिस टूर्नामेंट का खिताब हुआ है और ये जीता है राफेल नडाल ने। किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है ये खिताब। कौन सा? Melbourne summer summer sand tennis tournament का। और कल हुआ था एक एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस टूर्नामेंट। कौन सा? एडि एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस टूर्नामेंट का ये हुआ था। उसमें भारतीय दो जोड़ी ने पुरुष युगल का खिताब जीता है और वो कौन से थे? एक तो था बोपन्ना और एक तो था राजकुमार। इन दोनों ने अभी एडिलेड टेनिस टूर्नामेंट में भारतीय भारतीय थे दोनों ही, इन्होंने पुरुष युगल का इसमें खिताब जीता है। तो इसमें जीता है मेलबोर्न में किसने? राफेल नडाल ने। मुख्य तथ्य हम देखते हैं कि विश्व के छठे नंबर के राफेल नडाल ने 2022 मेलबर्न समर सेंट वन में पुरुष एकल टेनिस का खिताब जीता है। नडाल ने अमेरिकी क्वालिफायर मैक्सिम क्रेसी को हराकर अपना 89वां करियर एटीपी खिताब हासिल किया है। हराया किसको है? मैक्सिम क्रेसी को। और कौन सा है 89वां करियर एटीपी का खिताब इसने हासिल किया है। उसके बाद में महिला एकल में सिमोना हालेप ने, महिला में कौन थी? सिमोना हालेप। और रूस की वेरोनिका कुदेरमेटोवा को हराकर करियर का तेईसवां डब्ल्यू टी ए खिताब जीता है। इसने कौन सा जीता है? महिला एकल में सिनो सिमोना हालेप और इसने तेईसवां डब्ल्यू टी ए खिताब जीता है। और इसने किसको हराया है? रूस की वेरोनिका कुदेरमेटोवा को हराया है। ये नाम थोड़े कठिन है इसलिए याद कर लेना। और अभी मेलबोर्न शर्म समर टेनिस टूर्नामेंट का खिताब राफेल नडाल ने जीता है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है तो वह है उर्जित पटेल को। किसको? आरबीआई के जो पूर्व गवर्नर है उर्जित पटेल, इनको क्या है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का इनको नियुक्त उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
मुख्य तथ्य देखते हैं हम कि भारतीय रिजर्व बैंक के उप गवर्नर उर्जित पटेल को तीन साल की अवधि के लिए बहुपक्षीय वित्त पोषण संस्थान एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आगे और देखो, यह वर्तमान में यह निवर्तमान उपराष्ट्रपति डी जे पांडियन का स्थान लेंगे। किसका स्थान लेंगे? डी जे पांडियन का स्थान लेंगे। अब बात है इस बैंक की, तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के उपाध्यक्ष कौन है? जिन लिकुन। कौन है? जिन लिकुन। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? बीजिंग, चीन में। और इसकी स्थापना हुई थी 16 जनवरी 2016 को। कब है? 16 जनवरी 2016 की स्थापना हुई। अब भारतीय जो रिजर्व बैंक है इसके पूर्व गवर्नर कौन है? उर्जित पटेल। और वर्तमान में जो आरबीआई के गवर्नर है वो कौन है? शक्तिकांत दास। कौन है? शक्तिकांत दास 25वें नंबर के गवर्नर है। तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल 1935 को। कब है? 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई। और इसका मुख्यालय है कहाँ? मुंबई में। और इसके वर्तमान में डिप्टी गवर्नर कौन है? वो है टी रविशंकर। कौन है? टी रविशंकर। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में प्रधानमंत्री जन धन योजना P M P M J D Y के तहत खोले गए बैंक खातों में जमा राशि कितने करोड़ रुपए को पार कर चुकी है? तो अभी प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत की गई थी, कब है? इसकी घोषणा की थी 15 अगस्त 2014 की। कब है? 15 अगस्त 2014 को इसकी घोषणा हुई और पूरे देश में इसको शुभारंभ किया गया कब है? 28 अगस्त 2014 को। 28 अगस्त 2014 को पूरे देश में प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत की गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा 1.5 लाख करोड़। क्या हो जाएगा? 1.5 लाख करोड़। अभी जो जन धन योजना है उसके बैंक खातों में जमा राशि इस 1.5 लाख करोड़ को पार कर चुकी है। मुख्य तथ्य देखो, वित्त मंत्रालय के अनुसार प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत खोले गए बैंक खातों में जमा राशि 1.5 लाख करोड़ रुपए को पार कर चुकी है। जन धन योजना के तहत खातों में कुल शेष राशि दिसंबर 2021 के अंत में 1.5 लाख करोड़ रुपए को पार कर चुकी है। अभी दिसंबर के अंत में इसका कुल शेष राशि है जो 1.5 लाख करोड़ रुपए को पार कर चुकी है। तो इसकी शुरुआत आपको ध्यान होनी चाहिए कब हुई थी शुभारंभ, 28 अगस्त 2014 को। तो अब इसका एक नारा भी है, नारा क्या है जन धन योजना का? नारा है मेरा खाता भाग्य विधाता। क्या है? मेरा खाता भाग्य विधाता इसका नारा है। अगला क्वेश्चन देखो कि हाल ही में भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो बने हैं भरत सुब्रमण्यम। कौन बने हैं? भरत सुब्रमण्यम भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। मुख्य तथ्य देखो, कि तमिलनाडु के निवासी भरत सुब्रमण्यम भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। उन्होंने इटली के कैटोलिका में एक कार्यक्रम में तीसरा और अंतिम ग्रैंड मास्टर मानदंड हासिल किया है। अब इन्होंने तिहत्तरवां जीता है। अब देखो बहत्तरवां किसने जीता? मित्राब गुहा ने, ये पश्चिम बंगाल के थे। उसके बाद में इकहत्तरवां जीता था संकल्प गुप्ता ने, ये महाराष्ट्र के थे। उसके बाद में सत्रहवां जीता था राजा ऋत्विक ने, ये कहाँ के थे? तेलंगाना के। तो सत्रहवां राजा ऋत्विक, इकहत्तरवां संकल्प गुप्ता और बहत्तरवां जीता मित्राब गुहा। अभी तिहत्तरवां किसने जीता है? भरत सुब्रमण्यम ने, और ये कहाँ के हैं? तमिलनाडु के। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार 2021 किस राज्य की कला और शिल्प ग्राम संगठन ने जीता है? तो, तो अभी अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार है जो कौन सा राज्य है उसमें क्या है, कला और शिल्प ग्राम संगठन ने जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा केरल। तो केरल की, केरल राज्य की कला और शिल्प ग्राम संगठन ने अभी अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार 2021 जीता है। मुख्य तथ्य देखो कि कोलम यानी कि केरल के केरला कला और शिल्प ग्राम संगठन को विश्व शिल्प परिषद इंटरनेशनल द्वारा दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शिल्प गांव के लिए 2021 के लिए अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब बात है गोवा की, तो गोवा की राजधानी है तिरुवनंतपुरम और गोवा के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? पिनरई विजयन। कौन है? पिनरई विजयन। और वर्तमान में राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। और करंट की बात करें तो केरल, केरल का जो उच्च न्यायालय है जो अभी कागज रहित उच्च न्यायालय बन गया है, कागज रहित उच्च न्यायालय केरल का बन गया है। अब बात करें कुछ भूगोल की केरल में, तो केरल में एक झील है वेबनाड झील। कौन सी है? केरल में वेबनाड झील है जो भारत के पश्चिमी तट यानी कि मालाबार तट पर स्थित है। उसके बाद में एक झील है अष्टमुदी झील। कौन सी है? अष्टमुदी झील है। उसके बाद में एक है पेरियार झील। कौन सी है? पेरियार झील। उसके बाद में है सस्तम कोटरा झील। तो ये चार झील हैं। अगला क्वेश्चन देखो कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने नेपाल सीमा के पास चार गांवों को राजस्व गांव के रूप में घोषित किया है? तो किसने किया है? उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार ने। उत्तर प्रदेश की जो राज्य सरकार है उसने नेपाल सीमा के पास चार गांवों को राजस्व गांव के रूप में घोषित किया है। मुख्य तथ्य देखो, उत्तर प्रदेश सरकार ने जिले में नेपाल सीमा के पास स्थित चार गांवों को राजस्व गांव में घोषित किया है। और ये चार गांव कौन कौन से हैं? तो ये चार गांव जिले के मीरान मिहिनपुरा तहसील में स्थित एक तो भवानीपुर, एक तेडिया, एक डाकिया और एक बिछिया, ये चार गांव हैं। अभी इन चारों गांवों को क्या है, नेपाल सीमा के ऊपर स्थित है, इनको राजस्व गांव में घोषित किया गया है। तो अब बात है उत्तर प्रदेश की, ऊपर उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ और वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। और वर्तमान में राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। कौन है? आनंदीबेन पटेल। और बात है टाइगर रिजर्व, तो उत्तर प्रदेश में टाइगर रिजर्व है कौन कौन से? एक तो है दूधवा, कौन सा है? एक तो दूधवा टाइगर रिजर्व है। उसके बाद में है पीलीभीत, यह भी पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। उसके बाद में एक यूपी में झील है, कौन सी है? वो है फुलहर झील। कौन सी है? फुलहर झील यूपी में है। और करंट की बात करें यूपी की तो अभी गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी है देश के प्रधानमंत्री मोदी ने, कहा यूपी में। और ग्यारहवीं हॉकी इंडिया जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है उत्तर प्रदेश ने। उसके बाद में मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला मेरठ उत्तर प्रदेश में रखी है, किसने? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। उसके साथ साथ सरयू नहर परियोजना का भी उद्घाटन कहाँ किया है? यूपी में। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में कौन सा हवाई अड्डा ऑन टाइम प्रदर्शन के लिए वैश्विक सूची में आठवें स्थान पर रहा है? तो कौन सा रहा है? चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। कौन सा है? चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अभी ऑन टाइम प्रदर्शन के लिए वैश्विक सूची में आठवें स्थान पर रहा है। मुख्य तथ्य देखो कि चेन्नई चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुनिया के शीर्ष दस बड़े अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों में से एक है ये। उसके बाद में यह यात्रा, वित्त, एरोस्पेस और विमानन उद्योगों के लिए विमानन डेटा की पेशकश करने में विशेषज्ञ रखने वाले संगठन सीरियम द्वारा की गई समीक्षा में हवाई अड्डे को वर्ष 2021 के लिए समय प्रदर्शन के लिए इसको क्या है, आठवां स्थान दिया गया है। और ये सबसे बड़ी बात है कि यह भारत का छठा सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डा है। कौन सा? चेन्नई हवाई अड्डा। तो इसका आंसर हो जाएगा हवाई अड्डा ऑन टाइम प्रदर्शन के लिए वैश्विक सूची में आठवें स्थान पर आया है। अब प्रथम स्थान पर कौन सा रहा है? तो प्रथम स्थान पर रहा है मियामी हवाई अड्डा। कौन सा रहा है? मियामी हवाई अड्डा, जो कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। उसके बाद में दो नंबर पर आया है फुकुओका हवाई अड्डा। कौन सा है? फुकुओका हवाई अड्डा, ये कहाँ है? ये है जापान में। उसके बाद में तीन नंबर पे रहा है हानेडा हवाई अड्डा। कौन सा? हानेडा हवाई अड्डा, ये भी जापान में है। तो इन तीनों को आपको याद रखना है। उसके बाद में आठवें स्थान पर अपना चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रहा है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किसने राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की उन्नीसवीं बैठक की अध्यक्षता की है? तो अभी राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की उन्नीसवीं बैठक की अध्यक्षता की है, वो की है भूपेंद्र यादव ने। किसने? भूपेंद्र यादव ने। मुख्य तथ्य देखो, केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव की अध्यक्षता में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की उन्नीसवीं बैठक की आयोजित की गई है। और वर्तमान में भारत में इक्यावन टाइगर रिजर्व है। कितने हैं? वर्तमान में भारत में टाइगर रिजर्व है। और अभी केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? भूपेंद्र सिंह यादव की अध्यक्षता में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की उन्नीसवीं बैठक है आयोजित की गई है। अब पिछले वीडियो का क्वेश्चन देखो कि हाल ही में देश की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन किस शहर में लॉन्च की गई? यह की गई थी गाजियाबाद में। कहाँ? गाजियाबाद में पहली देश की पहली mobile honey processing van launch की गई थी। लगभग विद्यार्थियों का आंसर सही था। इसके साथ साथ ये भी मैंने पूछा था कि वर्तमान में उद्योग मंत्री कौन है, तो पीयूष गोयल है। और वर्तमान में वन मंत्री कौन है, तो ये है भूपेंद्र यादव। अब कल के लिए क्वेश्चन देखो कि हाल ही में किसने ई गवर्नेंस 2020-21 पर चौबीसवें सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो जितेंद्र सिंह, पीयूष गोयल, अनुराग ठाकुर और नरेंद्र सिंह तोमर। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आगे और देखो, वर्तमान में विदेश मंत्री कौन है, इसका जवाब देना है। उसके बाद में वर्तमान में विदेश सचिव कौन है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध हो रही है और इंडिया करंट की डेली आपको सुबह सात बजे ये वीडियो उपलब्ध हो रहा है और शाम साढ़े सात बजे आपको शाम राजस्थान डेली आपको राजस्थान पुलिस के लिए कंटिन्यू क्लास मिल रही है। और कल शाम को मैंने राजस्थान की कला संस्कृति से संबंधित, राजस्थान के लोक देवता से संबंधित मैंने टॉपिक करवा दिया कल। और आज आपको मिलेगा राजस्थान की लोक देवियाँ, प्रमुख लोक देवियों से संबंधित क्वेश्चन है आज मैं लेके आऊँगा इस वीडियो में। तो लगातार सुबह और शाम वाली के क्लास के साथ बने रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। जितने भी आपके भाई बंधु दोस्त हैं तो वीडियो को उसमें शेयर कर देना और वीडियो को लाइक करना मत भूला करो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाइक किया करो। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, राधे कृष्णा।